Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आ गई हूँ फिर एक बहुत मज़ेदार और यूनिक सा रेसिपी लेके। तो आज हम बनाने वाले हैं Batak ke Aaanda ka malai curry। तो उसके लिए लिया है मैंने पाँच Batak ke Aande और आधा टमाटर, एक हरी मिर्ची, दो प्याज और सात से आठ लहसुन। सबका हमें एक पेस्ट बना लेना है। और इधर मैंने लिया है नारियल का सूखा पेस्ट, ठीक है। अब कढ़ाई में डालना है एक चम्मच तेल। तेल को गर्म होने पर डाल दूँगी अंडे और अंडे डाल के ना हमें उसे हल्का फ्राई कर लेना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। अंडे में मैंने किसी तरीके का नमक नहीं डाला है, आप चाहें तो थोड़ा हल्दी पाउडर डाल सकते हैं। अंडे को ना ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बिल्कुल हल्का सा फ्राई करना है। और इसे ना अब अलग से निकाल के मैं रख लूँगी। और अंडे को ना मैं बीच में से काट ले रही हूँ, अगर आप चाहें तो आप साबुत अंडे का भी बना सकते हैं। फिर ना उसी सेम कढ़ाई और तेल में मैं डाल दूँगी एक तेज़पत्ता, दो इलायची, दो लौंग। बस फिर सारे खड़े मसाले को एक से दो सेकंड भून लेना है। उसके बाद डाल दूँगी वही टमाटर प्याज का पेस्ट। टमाटर प्याज के पेस्ट को मैं डाल के ना पाँच मिनट एकदम लो फ्लेम में पका लूँगी। उसके बाद डाल दूँगी इसमें एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर। फिर सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेना एंड then डाल दूँगी एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च से ना तीखा बिल्कुल भी नहीं लगता है, वो बस मसाले को एक बहुत ही सुंदर सा कलर दे देता है। उसके बाद डालना है मसाले में स्वाद अनुसार नमक और मसाले को पका लेना है ऑयल रिलीज़ होने तक। अब जो हमने सूखा नारियल का पेस्ट बनाया था ना, उसमें डाल दूँगी मैं गर्म पानी। पेस्ट के साथ पानी को अच्छे से मिक्स करके अच्छे से सारा पानी निचोड़ लेना है और नारियल को अलग से निकाल लेना है। तो बन गया हमारा नारियल का दूध। अब मसाले से ऑयल भी रिलीज़ हो गया है। अब इसमें डाल दूँगी एक चाय के कप जितना पानी और उबाल आने तक पका लूँगी। और जब इसमें अच्छा खासा उबाल आ जाए ना, तब डाल दूँगी इसमें नारियल का दूध और अच्छे खासे तरीके से उबाल लूँगी। और जब इसमें अच्छा खासा उबाल आ जाएगा ना, तो तब मैं इसमें डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच चीनी। अगर नारियल में सही से अच्छे से मिठास है तो आपको चीनी इस्तेमाल नहीं करना है। मैंने जो नारियल यूज़ किया था उसमें बिल्कुल भी मिठास नहीं था, इसलिए मैंने आधा छोटा चम्मच चीनी डाला है। बस अब हमें कुछ और नहीं करना है। अब मैं गैस का फ्लेम को एकदम ऑफ करके इसमें डाल दूंगी अंडे, जिनको अभी हमने फ्राई करके रखा था। तो बस हमारा अंडा malai curry बिल्कुल रेडी है। और इसके ऊपर से ना मैंने बस एक हरी मिर्ची को चीरा लगा के और थोड़ा सा धनिया पत्ता डाला है। अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप कर सकते हैं। और मैंने ना थोड़ा सा गरम मसाला भी डाला है इसके ऊपर से। ये सब ना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और पास वाले बेल आइकन को भी ज़रूर क्लिक कर देना, जिससे कि आने वाली नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। Thank you so much for watching. मैं आपको फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।